हेलो स्टूडेंट, जैसा कि आपको पता है number system की अपनी क्लास चल रही है। एग्जाम्पल मैं sd yadav बुक के करवा चुका हूँ, जो थोड़ा आपने आराम से करे थे। एग्जाम्पल्स वाली अगर वीडियो आपने नहीं देखी तो उसे देख लीजिएगा। फिलहाल आप क्वेश्चन करेंगे, एक्सरसाइज करेंगे, थोड़ा इसे स्पीड से करेंगे। तो पहला क्वेश्चन देखिए, पाँच क्रमिक पूर्णांकों का योग आपका एस है, यानी पाँच क्रमिक पूर्णांक का मतलब है कॉन्जिक्यूटिव नंबर, जिनमें आपके वन टू थ्री इस तरह आप समझो। तो वन एक नंबर, दो तीन चार पाँच। अब इनका योग क्या है आपका, इनका योग है आपका एस। अब बताओ, मैंने पीछे पढ़ा चुका हूँ एग्जाम्पल में, अगर आपको मध्य संख्या निकालनी क्रमागत संख्या में तो आप क्या निकालोगे, उनका औसत निकालोगे, यानी एस अपॉन फाइव कर दोगे तो इनका क्या आ जाएगा, औसत आएगा। अब आपको क्या निकालनी है, सबसे बड़ा पूर्णांक निकालना है, वो भी एस की फॉर्म में। तो सबसे बड़ा पूर्णांक एस की फॉर्म में निकालोगे तो आप बताओ जब क्रमागत संख्या है तो यहाँ पर एक ऐड करना पड़ेगा, यानी अगर मध्य संख्या से यहाँ आते हो तो एक ऐड करना पड़ेगा इधर में, और इधर से अगर लास्ट में आते हो तो फिर वन ऐड और करना पड़ेगा, यानी टोटल आपको मध्य संख्या से पांचवी संख्या तक आने के लिए आपको टोटल दो ऐड करना पड़ेगा। यानी आपकी ये जो लास्ट वाली संख्या सबसे बड़ी है ये कितनी निकल जाएगी, एस अपॉन फाइव प्लस इसमें टू ऐड कर देंगे, यानी हमारा आ जाएगा आंसर पाँच दूनी दस, यानी five S plus ten upon में फाइव। अब वहीं अगर आपसे मान लो पूछ लेता सबसे छोटी संख्या ये वाली, तो यहाँ आपको क्या करते हैं, मध्य संख्या से आपको पीछे जाना है, यानी क्रमागत संख्या है तो एक एक यानी टोटल मिला के अब यहाँ से यहाँ पहुँचने के लिए आप दो इसमें माइनस कर दीजिए। I think clear हुआ होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो इसका आंसर हमारा क्या आ गया, ऑप्शन नंबर डी क्वेश्चन का आंसर आ गया। चलिए अगले बढ़ आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है। तो अगला क्वेश्चन है कि one two three one plus two plus three और कितने पदों का योगफल पाँच सौ पचास सॉरी पाँच हज़ार पचास होगा। तो आप इसे ऑप्शन से करना, बाय ऑप्शन करना, यानी आप देखो पहला ऑप्शन अगर हम मान लें एक से लेकर आपकी पचास तक संख्या है, तो योग क्या निकालेंगे इसका, तो पहली और अंतिम संख्या जोड़ देंगे, यानी पचास और एक इक्यावन बटे दो और गुणा किससे लाएंगे, जितनी संख्या है, तो ये क्या जाएगा आपका पच्चीस आ जाएगा, और पच्चीस की से इक्यावन से गुणा लाएंगे तो पच्चीस एक पच्चीस का पाँच कैरी दो और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस दो तो कितना हो गया आपका एक सौ सत्ताईस। यानी आपको दिख रहा है कि एक से पचास तक का योग कितना है हमारा बारह पचहत्तर है। वहीं अगर दो तो आंसर हमारा लाना क्या है आंसर पाँच हज़ार पचास लेके आना है, यानी फिफ्टी फिफ्टी लेके आना है आंसर। लेकिन आप ये बताओ अगर फिर हम बी ऑप्शन को लेते हैं, ये वाला ऑप्शन तो है नहीं, अगर बी ऑप्शन लेते हैं तो यानी एक से इक्यावन तक, अगर एक से इक्यावन तक की बात करें तो केवल इक्यावन संख्या और बढ़ जाएगी ना। अब बताओ अगर इक्यावन में इसमें ऐड कर दूं तो कहीं भी जाके बारह पिछहत्तर में अगर मैं इक्यावन ऐड कर दूं तो कहीं भी हमारा पचास पचास ऑप्शन नहीं बनेगा। तो ऑप्शन नंबर बी भी आंसर का क्वेश्चन का नहीं होना। अब बात करते हैं एक से हंड्रेड तक की, वन से हंड्रेड तक की बात करें फिर वही कि पहला और अंतिम पद जोड़ोगे यानी एक सौ एक हो जाएगा, एक सौ एक के दो से भाग लाओगे और गुणा किससे मार दोगे सौ से, तो इसके अगर दो से भाग लाओगे आप।
एक सौ इक्यावन की नहीं बल्कि इसके लगाओ आप, एक सौ एक की, एक सौ एक के लगा लो, चलो एक सौ एक के लगाओगे तो आपका कितना आएगा, आपका पचास दशमलव पाँच आ जाएगा और वहीं पचास दशमलव पचास दशमलव पाँच जीरो आ जाएगा, वहीं इसकी सौ से गुणा लगाओगे तो five zero five zero answer हमारा क्वेश्चन का आ जाएगा। तो आपका कौन सा आंसर बना इसका, आंसर बना आपका हंड्रेड। चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं थर्ड वाला। तो थर्ड नंबर का क्वेश्चन क्या है, one two one three five seven nine ग्यारह तेरह पंद्रह, मतलब आपको दिख रहा है सारी क्या है आपकी विषम संख्या है, एक तीन पाँच, मतलब सब में से क्या संख्या गायब है, सम गायब है, और सम को निकाल दो तो बची क्या संख्या हमारी, विषम बची, तो विषम संख्या है। और कहाँ तक है, पंद्रह प्लस डैश। अब ये कह रहा है पंद्रह पदों का योगफल, पंद्रह पदों तक का योगफल क्या होगा। तो आप एक चीज नोट कर लीजिए, नोट में क्या लिखना, कभी भी अगर विषम संख्याएं दें यानी ओड नंबर्स दें तो ओड नंबर्स का जो आपका योग होगा, यानी ओड नंबर्स का योग जो होगा वो क्या होगा, संख्या का स्क्वायर यानी एन का स्क्वायर। तो एन इसमें क्या है, पंद्रह है, यानी पंद्रह का स्क्वायर कर लो आप, तो पंद्रह का स्क्वायर करेंगे तो आपको पता है कितना आ जाएगा, पाँच पंजे पच्चीस और दो, यानी दो सौ पच्चीस आ जाएगा आंसर इसका। यानी विषम संख्याओं का योग बराबर पदों का, विषम संख्या का योग बराबर संख्या, विषम संख्या का योग बराबर संख्या का स्क्वायर। चलिए थर्ड हो गया, फोर्थ अपना क्वेश्चन करते हैं। पचास से कम तीन से विभाजित, पचास से कम तीन के सभी धनात्मक गुणजों का योग क्या होगा, यानी आपको एक से लेकर पचास तक की बात करो और वहां पर बताना तीन से कम जितने भी आपके तीन के मल्टीपल हैं उनका योग बताना है। तो आप ये बताओ कि एक सबसे पहले तीन का मल्टीपल कौन सा आएगा, तो सबसे पहले तीन का मल्टीपल आएगा तीन, और पचास तक बताना है तो पचास तो तीन का मल्टीपल है नहीं, पचास से कम कौन सा होगा तीन का मल्टीपल, तो हमें तीन का मल्टीपल कैसे फाइंड करेंगे, तो तीन का मल्टीपल फाइंड करेंगे ऐसे ही कि संख्या का योग तीन से कटना चाहिए, यानी पचास से कम अगर बात करें फोर्टी नाइन की, तो फोर्टी नाइन में योग कितना होता है, नौ और चार तेरह, तो तेरह तीन से डिवाइड होगा नहीं, यानी फोर्टी नाइन भी नहीं है। फोर्टी नाइन से कम फोर्टी एट अड़तालीस, अड़तालीस में आठ चार बारह, यानी बारह तीन से डिवाइड होगा, यानी हमारा अंतिम अंक क्या है आपका अड़तालीस है। अब पहला अंक मिल गया, लास्ट वाला अंक मिल गया, तो लगा दो प्रथम पद प्लस अंतिम पद, यानी तीन प्लस अट्ठारह, सॉरी तीन प्लस अड़तालीस, तीन प्लस अड़तालीस कितना होगा, यानी अड़तालीस में तीन ऐड करोगे तो आपको हो जाएगा इसका इक्यावन। और डिवाइड किससे लगानी है, दो से। अब इंटू किससे लगाएंगे, इंटू लगाएंगे जितनी संख्या है। अब आप बताओ तीन से कटने वाली एक से पचास तक तीन से कटने वाली पहली संख्या तो तीन हो गई, जो कितनी बार कटती है, एक बार कटती है। अंतिम संख्या क्या हो गई, अड़तालीस हो गई। ये अड़तालीस तीन से कितनी बार डिविजिबल है, तो अड़तालीस तीन से आपका डिविजिबल है कितनी बार, ये देख लो, तो तीन ही कम तीन, तीन छह अठारह यानी सोलह बार। इसका मतलब है एक से पचास तक आपकी सोलह संख्या है जो तीन की डिविजिबल, यानी तीन की डिविजिबल यानी तीन की, सॉरी तीन की डिविजिबल है आपकी। तो कर देते हैं जरा आंसर।
आठ एक आठ, आठ पंजे चालीस, यानी फोर जीरो एट क्वेश्चन का आंसर हमारा हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन देखे देखते हैं अपन। तो फिफ्थ क्या है आपका, A one two three four five ten, देखो टेन तक का इसने एडिशन दे रखा पचपन, और पूछा है six twelve eighteen twenty four और सिक्सटी। तो इसमें मैं दो चीज़ बताना चाहता हूँ आपको कि एक तो आपका तरीका है कि आप पचपन तो आपको पता है निकाल सकते हो इसके थ्रू भी, नहीं पता तो आप ये सोच लो कि अगर ये वाली कंडीशन आपको नहीं दी होती, ये वाली कंडीशन अगर आपको नहीं दी होती तो आप क्या करते, आपको दिख रहा है कि six twelve eighteen twenty four ये सब जो है सिक्स के मल्टीपल है, तो सिक्स के मल्टीपल है तो एक तो आप ये कर सकते हो उसमें कि भाई पहला नंबर क्या है सिक्स है, अंतिम अंक क्या है साठ है, और डिवाइड बाय टू और इंटू किससे लगा हुआ है आपको पता है जो अंतिम अंक है ये किससे कट रहा है, दस बार कट रहा है, इसका मतलब संख्याएं कितनी होंगी मेरी दस। दूसरा अगर आप इस कंडीशन को लेते हो तो आप क्या करो, इस वाली कंडीशन में जो आपके छः बारह अठारह दस साठ तक दे रखे हैं इसमें से छः कॉमन निकाल लो, और छः कॉमन निकाल लेते हो तो छः कॉमन निकालने के बाद वन प्लस छः दूनी बारह, छः तीन अट्ठारह और आपका छः दस साठ यहाँ तक मिलेगा, और इसकी जगह आप पचपन डाल दो और पचपन गुणा छः कर दो तो आंसर तो भी आएगा और अब भी आएगा। इस वाली कंडीशन से निकालो तो भी आंसर आएगा, जैसे छः पंजे छः पंजे दो सॉरी दो पंजे दस हो जाएगा आपका, और दोनों को इंटू करोगे तो छः छः छत्तीस, छः छः छत्तीस तीन सौ साठ, और तीन सौ साठ के पाँच से इंटू लगा दो तो फाइव जीरो पाँच छः तीस, सॉरी मैंने गलत बोल दिया जाए, छः छः छत्तीस नहीं ये प्लस है ना आपका, चलो यहाँ कर लो यार, छः पंजे तीस का जीरो कैरी तीन, छः पंजे तीस, तीस और तीन कितना हो गया आपका तैंतीस, यानी आंसर आ गया तीन सौ तीस। इस वाले को थोड़ा देख लेते हैं, फिलहाल आंसर तो दोनों से आएंगे आपके। तो इसमें क्या करना है आपको, तो दो पंजे दस ये तो सही काटा है, साठ और छः कितना हो जाएंगे आपके छियासठ, छियासठ की गुणा पाँच से करेंगे तो पाँच छः तीस और पाँच छः तीस और तीन तैंतीस, यानी तीन सौ तीस देखो दोनों तरीके से आ रहे हैं। ठीक है, तो मैं प्रीफर करूँगा आप अगर आपको ये कंडीशन ना दी हो तो आप सबसे बेस्ट है आपको बेसिक से निकाल लो, बाकी आपकी मर्जी। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स्थ क्या है, सिक्स्थ भी क्वेश्चन वैसे ही है जैसे फिफ्थ है आपका, तो पचपन तक का एडिशन दे रखा है। अब इसमें रोल क्या है पचपन का देखते हैं ना, तो ग्यारह से अगर बीस तक की बात करें तो आप ये बताओ ग्यारह से बीस तक की संख्या तो क्रमागत है, यानी ग्यारह बारह तेरह चौदह इस तरह बीस तक है, तो आप पहली संख्या ले लो ग्यारह और अंतिम संख्या ले लो बीस, डिवाइड बाय टू, इंटू किससे लाएंगे आप ये बताओ, इंटू किससे लाएंगे, जितनी संख्या होंगी। तो आपके पास आप ऐसा करो, आप इंटू ऐसा करो कि अगर आप एक से बीस तक संख्या लेते हैं तो एक से बीस तक बीस संख्या है, लेकिन आपने ग्यारह से लिए तो ग्यारह से लिए तो आपने ग्यारह से पहले कितनी संख्या छोड़ दी, तो आप बोलोगे ग्यारह से पहले हमने दस छोड़ दिए, यानी फिर बीस तक कितनी संख्या बची आपकी दस ही बची।
भाई जब बीस में से आपने दस संख्या छोड़ दी है तो ग्यारह से दो बीस तक कितनी हो गई आपकी, दस संख्या हो गई, तो सीधे टेन से इंटू लगाओ, आपको इस कंडीशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। ये दी हो या नहीं दी हो कोई मतलब नहीं। तो जरा लगाते हैं, पाँच आएगा और ग्यारह और बीस कितना हो जाएगा, ऐड करेंगे आपका तो ये हो जाएगा आपका इकतीस, और इकतीस के पाँच से इंटू लगाएंगे तो पाँच एक पाँच, पाँच या पंद्रह, यानी एक सौ पचपन क्वेश्चन का आंसर आ गया। ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन देखते हैं अपना। One two one two three और इसके बाद फोर्टी नाइन और फिर है फिफ्टी। ये देखो आप इस संख्या को देख पा रहे हो यहाँ तक, यानी पचास तक आप देख पा रहे हो कि एक से पचास तक का दे रखा है। फिर मामला आपका इसने फोर्टी नाइन, फोर्टी एट और वन, यानी फिर उल्टा कर रखा है और आपको पूरे का ऐड निकालना है। तो इसमें दो चीज़ बन रही है। आप पहले ऐसा करो कि वन से एक से पचास तक का ऐड निकालो, तो एक से पचास तक का निकालोगे तो एक प्लस पचास डिवाइड बाय टू और इंटू किससे लगाओगे, पचास संख्या। हम पहले क्या निकाल लें, वन से फिफ्टी तक का एडिशन निकाल लें, उसके बाद हम पीछे उल्टा कर लेंगे कि वन टू थ्री फोर, यानी इस तरह आपका उल्टा चलता आ रहा है, तो हम इसे फिर उल्टा बाद में निकालेंगे। पहले एक से पचास तक का निकालते हैं। एक से पचास तक का निकालोगे तो ये आपका कितना आ जाएगा, आपका पच्चीस आ जाएगा, और पचास और एक इक्यावन, इक्यावन की पच्चीस से इंटू लगाएंगे तो पच्चीस कम पच्चीस और कैरी दो, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, एक सौ पच्चीस और दो कितना हो जाएगा आपका एक सौ सत्ताईस, यानी बारह पिचहत्तर। क्लियर है, कितना, बारह पिचहत्तर। अब ये बताओ आपको निकालना है यहाँ से पीछे, भाई वन टू थ्री है नहीं, इस तरह पीछे कहाँ से कहाँ तक है आपका फोर्टी नाइन तक। अब इसका भी आप वैसे बेसिक कंसेप्ट से निकाल लो, भाई वो फोर्टी नाइन से वन तक का निकालो या वन से फोर्टी नाइन तक का निकालो, आएगा आपका वही। अब इसमें एक चीज़ आप थोड़ा सा ये सोच सकते हैं कि फोर्टी नाइन के बाद इसने बस इस वाले क्रम में फिफ्टी तो छोड़ रखा है, यानी पचास छोड़ रखा है। अगर पचास को मैं और डाल दूँ तो एडिशन तो वही आएगा ना, बारह पिछहत्तर। लेकिन जैसे ही पचास खत्म हो गया तो एडिशन पचास कम हो जाएगा खाली, तो पचास कम हो जाएगा, यानी बारह पिछहत्तर में पचास कम करोगे तो बारह पच्चीस, यानी आपको पता है कि एक से पचास तक का योग बारह पिछहत्तर है और फोर्टी नाइन से वन तक का जो एडिशन है वो आपका कितना है, बारह पच्चीस है, तो दोनों को ऐड कर दो, यानी बारह दूनी चौबीस, यानी पच्चीस सौ इसका आंसर हो जाएगा, है नहीं भाई। पिछहत्तर इधर है, पच्चीस है, दोनों मिला के सौ बन जाएंगे, यानी पच्चीस का पच्चीस सौ आंसर हो जाएगा, यानी ऑप्शन बी इसका आंसर है। I hope समझ पाए होगे आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं एट्थ वाला, थोड़ा स्पीड में चल रहे हैं क्योंकि बेसिक हमारे क्लियर हो चुके हैं एग्जाम्पल्स के साथ। एट नंबर का क्वेश्चन है कि सात क्रमिक सम पूर्णांकों का योग एक सौ चालीस है। भाई कितनी संख्या, सात है, तो वन सात क्रमिक, हाँ सात है, तो one two three four five six seven, seven हो गई। इनका योग कितना है, एक सौ चालीस है।
अब बताओ मुझे मिडल वाली संख्या निकालनी है, मिडल वाली संख्या यानी ये वाली संख्या निकालनी है, क्योंकि तीन इधर छोड़ो तीन इधर छोड़ो तो मध्य संख्या क्या हो गई आपकी 140, यानी मध्य क्रमिक है और सम है, तो सम हो क्रमिक हो बात तो एक ही है ना। क्रमिक अगर बोल देंगे सम हटा देंगे यानी वन टू थ्री फोर, सम ले लेंगे तो सम का मतलब क्या हो गया, सारी सम संख्या ले लो, क्लियर है। तो मध्य संख्या निकालेंगे तो ये तरीका सारे, मैं अब ये देखो एग्जाम्पल बता चुका हूँ, तो आप एग्जाम्पल वाली वीडियो जरूर देखो। तो 140 डिवाइड बाय क्या लगा दें, हम क्या निकाल रहे हैं भाई, इनका मध्य संख्या निकालनी है, यानी मध्य संख्या बराबर औसत, तो औसत यानी 140 बटे आप क्या कर दोगे सात, यानी क्या आएगा सात दूनी चौदह यानी बीस, यानी आपको पता है बीच वाली संख्या बीस आ गई। अब आपसे पूछा सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या पूछ रहे हो तो बीस के बाद बताओ सम संख्या कौन सी आती है, तो बीस के बाद, क्योंकि सम है तो बीस के बाद सम ही लिखेंगे, तो बीस के बाद आपका आएगा बाईस, बाईस के बाद सम कौन सा आएगा आपका चौबीस, चौबीस के बाद कौन सा आएगा आपका छब्बीस, तो आंसर क्या हो गया छब्बीस हो गया इसका। वहीं अगर छोटी पूछता यानी आपसे ये वाली पूछता तो आप क्या करते हैं इसी तरह माइनस में आ जाते हैं, क्लियर है, माइनस में आ जाते हैं, दो दो घटाते जाते हैं आंसर आपका आ जाता। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, नाइन्थ वाला। सात क्रमिक विषम पूर्णांक संख्याओं का योगफल एक सौ तैंतीस है, एक सौ तैंतीस है, यानी सात, अब वहां पे सम थी यहाँ पे विषम है। सम और विषम में एक अंतर कॉमन है कि सम संख्या और विषम संख्या दोनों में अंतर आपका कितना रहता है, दो का रहता है। भाई सम को हटा दो तो बचेंगे विषम, तो विषम में जैसे सम में दो का अंतर तो वैसे ही विषम में आपका दो का अंतर होगा, तो डिफरेंस ही ध्यान रखना, अभी आगे जाके क्वेश्चन में कहीं काम आएगा ये। तो सात क्रमिक विषम पूर्णांकों का योगफल 133 है, यानी one two three four five six seven line खींच लिया आपने, 133 है इनका। और पूछी क्या है न्यूनतम विषम पूर्णांक क्या है, यानी न्यून यानी सबसे छोटी विषम संख्या पूछी। तो पहले अब हमें बी मिडल संख्या निकालनी है, मिडल के लिए हम क्या करेंगे 133 डिवाइड बाय सेवन, यानी आपका सात एकम सात बचा कितना छः और सात नहीं तिरसठ, यानी उन्नीस आ गई, क्लियर है। ये तो आ गई मिडल। अगर अच्छा यहाँ पे ये छोटी बड़ी ना पूछ के मध्य संख्या पूछ लेते तो आप उन्नीस से आंसर बता देते, लेकिन आपसे पूछ रहा है इसमें आ, सबसे छोटी न्यूनतम पूछ रहा है, यानी छोटी की तरफ इधर आ जाओ, दो का अंतर रहेगा तो उन्नीस से छोटी कौन सी आएगी भाई, उन्नीस से छोटी आपकी हो जाएगी सत्रह, सत्रह से छोटी क्या हो जाएगी आपकी पंद्रह, पंद्रह से छोटी क्या हो जाएगी आपकी तेरह। तो आंसर क्या आ गया इसका थर्टीन आंसर आ गया, यानी ऑप्शन नंबर डी क्वेश्चन का आंसर है। चलिए ध्यान रखना सम और विषम संख्या में एक चीज कॉमन है कि इनमें अंतर आपका दो का रहता है। टेंथ वाला क्वेश्चन, तीन क्रमिक पूर्णांकों का योग एक तेरह सौ पचास है, यानी तीन क्रमिक पूर्ण संख्याओं का योग और सबसे छोटी तथा बड़ी संख्या का योग होगा। तो तीन क्रमिक इसमें ये तो नहीं दे रखा ना सम है ना विषम, यानी इसमें लगातार संख्या जैसे one two three four four five six इस तरह की संख्या, तो वन टू थ्री यानी तीन संख्या हो गई। मध्य संख्या निकालने के लिए वही करेंगे, क्या करेंगे तेरह सौ पचास को भाग देंगे तीन से, क्योंकि औसत निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, चार सौ पचास आ जाएगा। क्लियर है। अब चार सौ पचास के बाद कौन सी संख्या की, देखो इसमें ना सम है ना विषम है, तो इसलिए हम दो घटाने वाला और दो वाला काम नहीं करेंगे, सीधे लगातार संख्या पूछी क्रमिक, यानी चार सौ पचास के बाद आएगा आपका चार सौ इक्यावन। चार सौ इक्यावन से ये तो हो गई सबसे बड़ी, ये हो गई आपकी चार सौ इक्यावन बड़ी। छोटी की बात करें तो फोर फोर्टी नाइन हो जाएगा। पूछा है इसमें छोटी और बड़ी संख्या का योग, यानी फोर फोर्टी नाइन छोटी और चार सौ इक्यावन बड़ी, योग लगा दो यानी चार चार आठ, यानी नौ सौ इसका आंसर आ जाएगा। चलिए टेंथ हो गया, इलेवेंथ क्वेश्चन को देखते हैं। तीन से गुणा करके बनी सौ से दो सौ के बीच सभी प्राकृतिक संख्या का योग क्या होगा? तो तीन से गुणा करके बनी यानी तीन की मल्टीपल, और कहाँ से कहाँ तक बतानी है, सौ से दो सौ तक। तो पहले काम तो वही करना है आपको कि सौ के बाद कौन सी संख्या आती है जो तीन से कटती है, और दो सौ से पहले कौन सी संख्या आती है जो तीन से कटती है। तो संख्या तीन से डिविजिबल का, तीन से डिविजिबिलिटी का रूल आपको पता है, तो लगा दो। सौ के बाद क्या एक सौ एक तीन से कटेगा, तो एक सौ एक में अगर इस संख्या को योग करें तो एक और एक दो ही बैठता है, और एक सौ दो में करें तो दो और एक तीन बैठता है, यानी आपका सौ के बाद जो संख्या आएगी वो एक सौ दो होगी जो तीन से कटेगी। अब दो सौ से पहले देखें, दो सौ से पहले आपका देखो एक सौ निन्यानवे, नौ नौ अट्ठारह और एक उन्नीस नहीं कटेगा, एक सौ अट्ठानवे कट जाएगा, यानी एक सौ अट्ठानवे तीन से कट जाएगा। तो पहली संख्या और प्लस अंतिम संख्या डिवाइड बाय टू, और इंटू किससे लाओगे, चलो पहले ये करो कि एक सौ दो प्लस एक सौ अट्ठानवे, इन दोनों को ऐड कर लो। तो इन दोनों को ऐड करके डायरेक्ट लिख लेते हैं, कितना होगा अभी, ये हो जाएगा आपका तीन सौ, दो सौ, तीन सौ हो जाएगा, तीन सौ और डिवाइड में क्या टू। अब इंटू किससे लगाऊं, जितनी संख्या है तो बताओ संख्या कितनी होगी। अब आप थोड़ा सा रफ काम देख लो मेरा इधर, कि आपको पता होना चाहिए कि एक से सौ तक कितनी संख्या होती है, जितनी एक से सौ तक होंगी उतनी सौ से दो सौ तक होंगी। अब कैसे पता लगाएंगे, सौ से पहले कौन सी संख्या है जो तीन से कट जाएगी, तो निन्यानवे है, कितनी बार कट जाएगी, आ, तीन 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 नौ और तीन तीन नौ, यानी तैंतीस। इसका मतलब सौ से दो सौ तक भी आपकी तैंतीस ही संख्या होंगी। तो इसे कर लीजिए और ये आपका एक सौ पचास आ जाएगा। एक सौ पचास की तैंतीस से इंटू लगा देना, यानी वन फिफ्टी की आप तैंतीस से इंटू लगा देना, तो आप थोड़ा जीरो को भूल जाओ थोड़ी देर, है नहीं, ऐसे लगाते हैं। तो पंद्रह ते पैंतालीस का पाँच, अब देखो कहाँ दिख रहा है आपको, पंद्रह ते पैंतालीस, यानी पंद्रह ते पैंतालीस एक जीरो, यानी कहाँ दिख रहा है आपको पचास, तो पचास यहाँ दिख रहा है, पूरी इंटू मत लगाओ, बस four nine five zero answer question का आ गया, यानी इलेवन का अपना बी आंसर हो गया। बाकी आप तैंतीस की एक सौ पचास से गुणा लगा देना, आंसर आ जाएगा आपका पूरा।
शॉर्ट में बता दिया इकाई के अंक से हमने। प्रथम 20 विषम प्राकृतिक संख्याओं का योग क्या होगा? तो प्रथम 20 विषम संख्या, अब विषम संख्या में आपको याद रखना है क्या होता है अभी, हाँ बताया था। तो 20 पूछ रहा है यानी विषम का पूछ रहा है, तो 20 संख्या कितनी है, 20 है, तो इसमें क्या करोगे, विषम संख्याओं का योग बराबर संख्या स्क्वायर, यानी 20 का स्क्वायर कर दो, यानी दो दूनी चार, चार सौ आ जाएगा आपका। ऑप्शन नंबर सी इसका क्वेश्चन का आंसर हो गया। थर्टीन नंबर क्वेश्चन करते हैं, तीन से विभाजित होने वाली तीन क्रमागत प्राकृत संख्या का योग बयालीस है। अब बताओ कोई भी संख्या अगर दो से डिवाइड हो रही है तो उसमें दो का अंतर होगा, और कोई भी संख्या अगर तीन से डिवाइड हो रही है तो उसमें तीन का अंतर होगा, चार से डिवाइड हो रही है तो चार का अंतर होगा, यानी जिससे डिवाइड हो रही है उसमें उतना ही अंतर होगा। तो बस बेसिक जो मैंने पीछे बताया था इसमें वही लगा दीजिए, तीन संख्याएं, बहत्तर का वो है, मध्य संख्या निकाल लेंगे, मध्य संख्या निकालेंगे तो बहत्तर डिवाइड बाय तीन लाएंगे, तो मध्य संख्या कितनी है, तीन दूनी छः, तीन चौक बारह, यानी मध्य संख्या आ गई चौबीस आपकी। पूछा गया सबसे बड़ी, सबसे बड़ी पूछा है तो बस चौबीस में तीन जोड़ दो और इधर आ जाओ, चौबीस में तीन जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा आपका, सत्ताईस हो जाएगा। तो आंसर क्या आ गया, ट्वेंटी सेवन। पूछा होता छोटी तो पीछे आ जाते, पीछे आने के लिए तीन घटा देते, आंसर आपका बी आ गया। अगला क्वेश्चन देखते हैं फोर्टीन, एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन और दो सौ तक का योग क्या होगा? तो भाई एक सौ, अब ये तो सिंपल है, क्रमागत संख्या दे रखी है, यानी एक सौ एक से दो सौ तक पूछा है आपसे, तो एक सौ एक प्लस दो सौ करोगे और डिवाइड बाय टू इंटू किससे लगाओगे, जितनी संख्या है। अब बताओ अगर आप एक से दो सौ तक लेते तो दो सौ संख्या होती, लेकिन आपने लिया एक सौ एक से, तो एक सौ एक से पहले आपने कितनी संख्या छोड़ दी, आपने छोड़ दी सौ, तो सौ छोड़ दी तो आगे सौ बची, यानी सौ से इंटू लगा दो। इसे इंटू करोगे तो आपका कितना आएगा, ये आ जाएगा आपका दो सौ, तीन सौ, तीन सौ एक और डिवाइड बाय टू, इसको करोगे तो आपका डेढ़ सौ और एक का आधा यानी दशमलव पाँच, यानी एक सौ पचास दशमलव पाँच आ जाएगा। और इंटू इसकी लगानी है सौ की, तो सिंपल है, यानी वन फाइव जीरो फाइव दो जीरो और टांगो और एक के आगे पॉइंट हटाओ, यानी एक सौ पचास और पचास, एक सौ पचास और पचास, यानी आपका सी आंसर क्वेश्चन का आ गया। फिफ्टीन क्वेश्चन देखते हैं अपन। पाँच से विभाजित तीन क्रमिक पूर्णांकों का योग दो सौ पच्चीस है, तो पाँच से डिवाइड, अब देखो पाँच से डिवाइड होने वाली संख्या में पाँच का अंतर होगा, क्लियर है। तो कितनी संख्या है, तीन क्रमांक संख्या है, यानी एक दो तीन। मध्य संख्या निकालोगे तो क्या करोगे, औसत निकालेंगे, यानी 225 डिवाइड बाय पाँच, यानी पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, पैंतालीस आ गया। पूछा गया उनमें सबसे बड़ी संख्या, सबसे बड़ी संख्या के लिए आगे आ जाओ, यानी पाँच जोड़ दो, पाँच का अंतर होगा, यानी पैंतालीस में पाँच। सबसे बड़ी संख्या कौन सी है, पाँच से विभाजित तीन क्रमागत प्राकृत संख्याओं का योग 225 है, यानी पाँच चौक बीस, पाँच पंजे पच्चीस, पैंतालीस सही है आपका। सॉरी मैंने यहाँ पे पाँच लिख दिया, अब संख्या पाँच नहीं है, संख्या तो आपकी तीन है ना, यानी आप 225 को, रुको थोड़ा रफ कर दे रहे हैं, 225 को आप पाँच से थोड़ी भाग करोगे, जितनी संख्या उससे करोगे ना, यानी 225 को आप भाग करो, 225 को, रुको दो सौ पच्चीस को आपको भाग करनी है तीन से, जितनी संख्या उससे तो करोगे ना, तो तीन सत्ते इक्कीस और तीन पंजे पंद्रह, यानी पिछहत्तर आ गया। अब इसमें पाँच जोड़ दो, यानी बड़ी संख्या हो गई हमारी अस्सी, तो ऑप्शन नंबर डी क्वेश्चन का आ गया। चलिए सिक्सटी नंबर का क्वेश्चन देखते हैं। इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे और एक सौ चालीस का मान क्या होगा, यानी योगी बताना है। अब इसमें दिख रहा होगा क्रमागत संख्या है, यानी इक्यानवे, बयानवे, तिरानवे है, कहाँ से कहाँ तक है, एक सौ चालीस तक है आपकी। इन्हें जोड़ोगे, डिवाइड बाई टू लगाओगे और संख्या कितनी होगी। अब ये बताओ, फिर वही हिसाब लगा लो कि एक से अगर एक सौ चालीस तक लेते तो एक सौ चालीस संख्या, लेकिन ली कितनी है आपने इक्यानवे से, तो इक्यानवे से पहले छोड़ के दी नब्बे संख्या छोड़ दी, क्लियर। तो एक सौ चालीस में से अगर आपने नब्बे संख्या छोड़ दी तो संख्या कितनी बची आपकी, आ, तो चौदह में से तो आपका कितना, चौदह में से नौ गया तो आपका इतना ये आ जाएगा, आ गया, हम्म, तो ये आ जाएगा आपका पचास, पाँच, सही है। तो टेन, ठीक। अब यानी आप गुणा किससे लाओगे, पचास से, इक्यानवे, एक सौ, एक सौ, एक सौ चालीस और इक्यानवे कितना है, दोनों को जोड़ोगे तो आपका हो जाएगा इतना, एक दो सौ इकतीस, और दो सौ इकतीस की डिवाइड लगाओगे पचास से, इन दो सौ पच्चीस, दो सौ इकतीस की डिवाइड लगाओगे दो से और गुणा मारोगे पचास से, और ये हो जाएगा आपकी पच्चीस। अब पच्चीस ही कम दो सौ इकतीस की गुणा लगा दो तो पच्चीस की कम पच्चीस, पच्चीस का पाँच, देखो कहीं का एक अंक पाँच है भाई, दो जगह है, थोड़ी और लगा लो, पच्चीस कम पच्चीस, पच्चीस कैरी बचा दो, पच्चीस या पिछहत्तर, पिछहत्तर और दो कितना है सतहत्तर, सतहत्तर का चार, कहीं भी अगर पिछहत्तर है तो वहाँ लगा लो, यानी बस पूरी गुणा भाग हमें नहीं करनी पेपर में, इतने क्वेश्चन का आंसर होगा, पूरा आंसर, बाकी पूरी कैलकुलेशन आप करके देख लेना, आंसर यही आएगा। ठीक, ध्यान रखना पूरी गुणा भाग हमें नहीं करनी, ऑप्शन को भी ध्यान में रखना है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, लगातार चार विषम संख्याओं का योग दो सौ आठ है, सबसे बड़ी संख्या ज्ञात करो, यानी कितनी है चार विषम संख्या, तो एक दो तीन चार, कितना है इनका दो सौ आठ है। अब मध्य संख्या निकालनी है, कंसेप्ट तो वही लगाना है जो हमने पढ़ा है। अब मध्य संख्या निकालनी है, अब पता है आपको मध्य संख्या तो ना ये है आपकी ना ये है, सही है। मध्य संख्या वो होगी जो बिल्कुल यहाँ आएगी बीच में। अब यहाँ वाली संख्या कैसे निकालेंगे, यहाँ वाली संख्या वैसे ही निकालेंगे, लेकिन ध्यान रखना थोड़ा सा कुछ इसमें, वो अभी मैं आगे बताता हूँ। तो चार सौ आठ की किससे डिवाइड करें, चार से, क्योंकि चार ही संख्या है, तो चार पंजे और चार दूनी यानी बावन आ गया। अब देखो बावन आ गया मध्य संख्या, ध्यान रखना बावन आ गया, लेकिन हमें तो लेनी है विषम संख्या, तो बावन अब क्या निकालें सबसे बड़ी, तो बावन के बाद ये बताओ विषम संख्या कौन सी आती है, तो बावन के बाद आपकी विषम संख्या आती है तिरपन, क्लियर है। तो ये हम है हमारी, यानी पहली संख्या ये है, दूसरी संख्या ये है, तीसरी संख्या ये है, चौथी संख्या, यानी तीसरी संख्या तिरपन आ गई। तिरपन के बाद आप बताओ विषम संख्या में क्या जोड़ूं, तो आपको पता है कि दो का ही ऐड होता है, तिरपन के बाद आपका जुड़ जाएगा आपका दो, यानी पचपन।
ऑप्शन नंबर ए क्वेश्चन का आंसर आ गया। ध्यान रखना बावन कुछ भी नहीं है, बस बावन हमने अपने कंसेप्ट के थ्रू निकाला है। अब पीछे अगर बढ़े छोटी संख्या पे तो वही बावन से इधर आ जाओगे तो कितना हो जाएगा आपका बावन में दो, बावन में ए, बावन से पहले कौन सी विषम संख्या आती है तो इक्यावन, इक्यावन से पहले क्या आ जाएगी आपकी तो दो कम करो यानी फोर्टी नाइन, सबसे छोटी फोर्टी नाइन, सबसे बड़ी आपकी पचपन, तो चौथी संख्या पचपन हो गई। तीसरी पूछता तो तिरपन बता देते, दूसरी पूछता तो इक्यावन बता देते, तो सबसे बड़ी पूछी थी ऑप्शन नंबर ए, इसका क्वेश्चन का आंसर आ गया। अब आपका क्वेश्चन क्या है देखो, संख्याओं के वर्गों तथा एवं घनों के योग पर आधारित प्रश्न है। तो इन क्वेश्चन को करेंगे अपनी अगली वीडियो में। अगर आपको वीडियो पसंद आई है, पढ़ाने का तरीका अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching.